नमस्कार। CSOM के CSOM के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, काफ़ी डिटेल में स्टडी किया है हमने। यहाँ पर हम CSOM के बारे में जितने भी पॉइंट्स पहले पढ़े हैं उसको एक बार तेजी से रिकॉल करने का प्रयास करें और हम उसको कॉम्पिटिटिव पॉइंट ऑफ व्यू से जानने की कोशिश करेंगे। तो हम जानते हैं CSOM, इसके पहले हम लोगों ने ASOM, glue ear की कंडीशन हम लोगों ने पढ़ा है, उसी के बाद की स्टेज ये होती है। यहाँ पर मिडिल ईयर क्लेफ्ट में इन्फ्लेमेशन होता है, ऐसा इन्फ्लेमेशन जो कि लंबे समय तक बना रहा, more than three year, three months. आपको इसके पहले मैंने बताया है कि जब यूस्टेकियन ट्यूब दो से तीन महीने तक ब्लॉक रहता है और इस दौरान टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेट ना हो तो ग्लू ईयर की कंडीशन होती है, और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेट हो जाए तो आप नेक्स्ट कंडीशन के रूप में CSOM को पढ़ते हैं। इसमें स्यूडोमोनास का इन्फेक्शन होता है। ये सारे इंफॉर्मेशन बेहद जरूरी हैं। इससे पहले आप ग्लू ईयर के जो कॉन्सेप्ट है उसको आप समझ लें तो ज्यादा बेहतर होगा। थ्री मंथ्स से ज्यादा समय तक मिडिल ईयर में इन्फ्लेमेशन, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का परफोरेशन, ये मस्ट कंडीशन है। स्यूडोमोनास का इन्फेक्शन इसमें कॉमनली देखा गया है। जैसा कि हम जानते हैं यहां पर टिम्पैनिक मेम्ब्रेन परफोरेट हो जाएगा, पस का फॉर्मेशन होगा। ये दोनों ही चीजें बहुत खास होती हैं। ग्लू ईयर में ये दोनों ही चीजें नहीं होती हैं। तो इसको एक बार हमने पहले भी डिवाइड किया है, इसको समझने का प्रयास किया है, इसके डिफरेंट टाइप्स को, उन्हीं सारी चीजों को एक बार फिर से हम रिकॉल कर लेते हैं। हम जानते हैं टिम्पैनम के दो पार्ट्स हैं, मेसोटिम्पैनम और हाइपोटिम्पैनम। इस पार्ट्स के ऊपर एटिक और पीछे की ओर एंट्रम का पार्ट होता है। इस इमेज में मिडिल ईयर की कैविटी को हम देखने का प्रयास कर रहे हैं। टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के करस्पॉन्डिंग जो मिडिल ईयर की कैविटी होती है उसे मेसोटिम्पैनम कहते हैं। इससे नीचे का पार्ट देखिए ना, टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से जस्ट नीचे जो बॉर्डर लाइन बनती है उसके नीचे का पार्ट हाइपोटिम्पैनम, और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन से ऊपर की ओर जो हिस्सा है वो उसे एपिटिम्पैनम कहते हैं। याद रखिएगा, एपिटिम्पैनम का, एपिटिम्पैनम का ही दूसरा नाम एटिक पार्ट होता है। एक बार फिर से हम मिडिल ईयर के क्लैफ्ट को समझने का यहाँ प्रयास कर रहे हैं। हमने देखा है हाइपोटिम्पैनम, मेसोटिम्पैनम, एपिटिम्पैनम। एपिटिम्पैनम का ही मैंने आपको बताया था दूसरा नाम एटिक पार्ट होता है। पीछे की ओर मैस्टॉइड एंट्रम का पार्ट, जिसमें आप मैस्टॉइड एंट्रम यहाँ एयर सेल्स को देख पा रहे हैं, ये एडिटस पार्ट है।
तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। एपिटिम्पैनम का ही दूसरा नाम एटिक होता है। पीछे की ओर मैस्टॉइड एंट्रम है, यहाँ पर मैस्टॉइड एयर सेल्स होती हैं, ये सारी चीजें मैंने आपको बताया। मिडिल ईयर के क्लेफ्ट का ये सारा पार्ट आप देख सकते हैं। यहाँ पर दो पार्ट्स में CSOM को डिवाइड किया गया है। एक वो पार्ट CSOM का जो कि एटिक और एंट्रम को इन्वॉल्व करता है, दूसरा वो पार्ट जो कि मेसोटिम्पैनम, हाइपोटिम्पैनम और यूस्टेकियन ट्यूब को इन्वॉल्व करता है। तो ग्रीन कलर से जो लिखा हुआ पार्ट है, जो आपको इन्वॉल्वमेंट दिखाया गया, मैंने पहले भी डिस्कस किया है, उसे हम ट्यूबोटिम्पैनिक टाइप ऑफ CSOM कहते हैं, जबकि रेड कलर से दिखाए गए पार्ट को हम कहते हैं attico attico antral type of CSOM। तो CSOM के दो टाइप हैं, किस हिस्से में क्रॉनिक इन्फेक्शन का इन्वॉल्वमेंट देखने को मिलता है उस आधार पर हम इसका नाम रखते हैं। ट्यूबोटिम्पैनिक, टिम्पैनिक, इसमें सीधी सी बात यह है कि यूस्टेकियन ट्यूब और टिम्पैनम का जो पार्ट्स है वो इन्वॉल्व होगा। एटिक और एंट्रल पार्ट जब इन्वॉल्व होते हैं, मैस्टॉइड एंट्रम और एटिक पार्ट जब इन्वॉल्व होता है तो उसे हम एटिको एंट्रल टाइप कहते हैं। याद रखिएगा, यूस्टेकियन ट्यूब और टिम्पैनिक मेम्ब्रेन के साथ एसोसिएटेड CSOM safe type कहलाता है, क्योंकि यहां पर सिर्फ और सिर्फ म्यूकोसल इन्वॉल्वमेंट होता है, इसीलिए हम इसे म्यूकोसल COM कहते हैं, जबकि squamous COM chronic otitis media, squamous chronic otitis media atticoantral type को कहते हैं। यहां पर आ, इन नामों को और इनके बीच के डिफरेंस को जानना जरूरी है, इसलिए मैंने एक इंट्रोडक्टरी पार्ट बताया। ट्यूबोटिम्पैनिक पार्ट सेफ इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहां पर सिंपल म्यूकोसा का इन्वॉल्वमेंट होगा, बोनी बोनी इन्वॉल्वमेंट यहां पर कम होगा, जबकि यहां पर धीरे धीरे इन्फेक्शन इन्फेक्शन इरोड करते हुए बोन को भी इन्वॉल्व कर लेती है। पीछे के साइड में मैस्टॉइड एंट्रम का पार्ट है, मैस्टॉइड एयर सेल्स हैं, वहां पर इन्फेक्शन बनने लगेगा, इसलिए इसे हम अनसेफ कहते हैं। सेफ टाइप में बहुत ज्यादा डिस्चार्ज होता है क्योंकि म्यूकोसा का इन्वॉल्वमेंट है, जबकि एटिकोएंट्रल बोनी पार्ट्स के आसपास के हिस्सों में इन्फेक्शन है तो वो लेस डिस्चार्ज करता है क्योंकि बोन इरोड होने के बाद बहुत ज्यादा फ्लूइड वहां नहीं मिलेगा। आप देखेंगे सेफ टाइप में फाउल स्मेल नहीं होगा, फ्लूइड ज्यादा है वो फाउल स्मेल नहीं होगा, जबकि एटिकोएंट्रल टाइप में फाउल स्मेल मिलेगी क्योंकि बोन के इरोड कर करके वो फ्लूइड तैयार होता है, लेस होता है लेकिन फाउल स्मेलिंग होती है। पॉलिप्स अगर डेवलप होंगे तो वो पेल कलर के होंगे सेफ टाइप में, जबकि एटिकोएंट्रल टाइप में वो रेड कलर के ईयर पॉलिप्स के रूप में अगर डेवलप होंगे तो वो नजर आएंगे। चूंकि बोनी पार्ट है इसलिए बॉडी भी कोशिश करती कि जल्दी से जल्दी हम उसे ठीक कर लें। तो इसी प्रयास में बॉडी का जो क्रॉनिक हीलिंग प्रोसेस जहां चल रहा होता है इन्फेक्शन के साथ ही साथ हीलिंग प्रोसेस भी अगर इन्वॉल्व हो तो ग्रेनुलेशन टिश्यू वहां पर डेवलप होते हैं। तो ग्रेनुलेशन वहां पर देखने को मिलता है, सेफ टाइप में ग्रेनुलेशन नहीं मिलता है। तो इन सारे कॉन्सेप्ट को जब आप पैथोलॉजी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचेंगे तो अपने आप इन डिफरेंसेस को आप समझ पाएंगे। एनाटॉमिकल लोकेशन और पैथोलॉजिकल बेसिस पर हम डिफरेंस को जब देखेंगे तो ज़्यादा आसान हो जाएगा समझना। यहाँ पर सेफ टाइप में यानी ट्यूबोटिम्पैनिक टाइप में सेंट्रल परफोरेशन होता है। मैंने बताया परफोरेशन एक मस्ट कंडीशन है जो कि CSOM में देखने को मिलती है। तो आप देखेंगे जो सेंट्रल परफोरेशन है वो एनुलस को टच नहीं करता है, जबकि जो अनसेफ या डेंजरस टाइप है उसमें मार्जिनल परफोरेशन होता है। यहां पर मैं आपको दिखाना चाहता हूं एनुलस के पार्ट को। आप देखें, आप यहां पर अप्रिशिएट कर सकते हैं, आप देख पाएंगे टिम्पैनिक मेम्ब्रेन की जो जुड़ाव होती है जिस रिम से, उसे एनुलस कहते हैं। यहां परफोरेशन का पैटर्न अनसेफ टाइप में जो भी होगा वो एनुलस को टच करता हुआ होगा, ये पेरिफेरल परफोरेशन होता है। यहीं पर आप देखें अनसेफ टाइप या डेंजरस टाइप में आप देखेंगे आसपास के जो भी इंपॉर्टेंट वाइटल स्ट्रक्चर्स हैं वहां तक इन्फेक्शन पहुंच सकता है, इसलिए CSOM पर हमें ध्यान देने की जरूरत होती है। और वो भी जब बोन को इरोड करके जाए तो और भी ज्यादा मुश्किल कंडीशन डेवलप होता है। तो मार्जिनल या पेरिफेरल परफोरेशन जिसमें एनुलस इन्वॉल्व हुआ, ये कहां पर पॉसिबल है, इसको आपको याद रखना है। यहां पर दो तरीके से आ, आपको परफोरेशन मिलेगा। एक हो सकता है कि नीचे के साइड में हो मार्जिनल परफोरेशन, दूसरा मार्जिनल परफोरेशन जो कि एटिक के पार्ट में हो तो उसे हम एटिक परफोरेशन कहते हैं। यहां पर आप देखेंगे टेंसा का पार्ट परफोरेट होता है सेंट्रल परफोरेशन में। इन सारी चीजों को याद रखना है। आप देखेंगे आ, केवल और केवल टेंसा का पार्ट परफोरेट हुआ सेंट्रल परफोरेशन में, जबकि अनसेफ टाइप या डेंजरस टाइप में मार्जिनल जो परफोरेशन है वो पार्स टेंसा को इन्वॉल्व करके भी हो सकता है, या फिर जो टिम्पैनिक मेम्ब्रेन का एटिक पार्ट है वहां पर भी परफोरेशन हो सकता है। तो इसलिए हमें इनके बारे में समझना होगा कि यहां दो तरीके से परफोरेशन हो सकता है, अनसेफ टाइप में, सेफ टाइप में केवल और केवल पार्स टेंसा के ही पार्ट में।
परफोरेशन होता है। एक बात याद रखिएगा, unsafe type, dangerous type cholesteatoma के साथ प्रेजेंट कर सकता है। कोलेस्टियोटोमा क्या है इसके बारे में हम लोग पहले चर्चा कर चुके हैं। कोलेस्टियोटोमा सेफ टाइप में कभी भी प्रेजेंट नहीं करती है, जबकि अनसेफ टाइप, डेंजरस टाइप जिसे मैं कह रहा हूं, वो कोलेस्टियोटोमा के साथ प्रेजेंट कर सकता है। इन सारी चीजों को याद रखना है, जितने भी डिफरेंसेस हैं उनको हमें याद रखना है और इसके डिफरेंसेस की बेसिस सीधे तौर पर एनाटॉमी और पैथोलॉजी दोनों से लिंक करके आप देखेंगे बोन का इन्वॉल्वमेंट कहां ज्यादा होता है उसको जब आप देखेंगे तो आप समझ पाएंगे डेंजरस टाइप क्यों डेंजरस या अनसेफ कहा जाता है। इन सारी चीजों को आ, समझने के बाद आपको समझना होगा कि ट्यूबोटिम्पैनिक और एटिकोएंट्रल टाइप में डीफनेस का पैटर्न भी अलग अलग होता है। क्योंकि ट्यूबोटिम्पैनिक जिसे मैं सेफ कह रहा हूं वहां पर सिर्फ और सिर्फ कंडक्टिव हियरिंग लॉस होगा, जबकि एटिको एंट्रल टाइप के बारे में मैंने आपको बताया कि यहां बोन का इन्वॉल्वमेंट हो सकता है, वो आसपास के वाइटल स्ट्रक्चर को डैमेज कर सकता है, वहां पर न्यूरॉन्स को भी डैमेज कर सकता है, इसलिए हम उसे मिक्स टाइप का ऑफ डीफनेस वहां पर पा सकते हैं। एटिको एंट्रल में हम कंडक्टिव डीफनेस के साथ साथ सेंसरी न्यूरल डीफनेस भी मिल सकता है, mix type of deafness possible है। तो याद रखिएगा दोनों के बीच के डिफरेंसेस को, कौन सा ज्यादा मुश्किल होता है उसको भी समझ लीजिएगा। Tubotympanic mucosal chronic otitis media कहलाता है, इसमें मिडिल ईयर में म्यूकोसल इन्फेक्शन होता है, जबकि एटिको एंट्रल में स्क्वैमस क्रॉनिक ओटाइटिस मीडिया जिसमें स्किन की कवरिंग में इन्फेक्शन होता है जो कि धीरे धीरे करके बोन को इरोड कर देगा। ये चीजें हमें याद रखनी है और इसी आधार पर हम इसके ट्रीटमेंट के बारे में बात करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आ, इसके ट्रीटमेंट के पार्ट में यानी CSOM का क्या ट्रीटमेंट होगा उसको एक बार रिकॉल करने से पहले थोड़ा सा कोलेस्टियोटोमा को भी रिकॉल कर लेते हैं। Cholesteatoma sac like keratinized squamous epithelium का पार्ट होता है जो कि एक्सपेंडिंग ग्रोथ की वजह से डेवलप होता है। आप इस बात को इस इमेज में देख सकते हैं। कोलेस्टियोटोमा यहां पर मिडिल ईयर की कैविटी में डेवलप हुआ है। इसका डेफिनेशन क्या है? जब हम डेफिनेशन को समझने का प्रयास करते तो आप समझ पाएंगे कि ये केराटिनाइज्ड स्क्वैमस एपिथेलियम का बना हुआ सैक है जो कि लगातार ग्रो कर रहा है, ये एक्सपैंड कर रहा है, इसका डिस्ट्रक्टिव नेचर होता है, ये मिडिल ईयर कैविटी में डेवलप होता है। तो याद रखिएगा sac of keratinized squamous epithelium जिसे हम कोलेस्टियोटोमा कहते हैं। याद रखिएगा इन सारी चीजों को। और ये दो तरीके के होते हैं, कोलेस्टियोटोमा दो तरीके से डेवलप हो सकते हैं। ये कॉन्जेनाइटल भी हो सकता है, एक्वायर्ड भी हो सकता है। ये एक ट्यूमर के जैसा बिहेव करता है, तेजी से ग्रोथ करता है, एक्सपेंड करता है, डिस्ट्रक्टिव नेचर का होता है, इसलिए हम इसके नाम में ओमा जोड़े हुए हैं। ये बिहेव करता है ट्यूमर लाइक, इसलिए हम इसके नाम के एंडिंग में ओमा लगाते हैं। लेकिन ये कोई ट्यूमर नहीं है, ये एक्सपेंशन है, फास्ट ग्रोथ है। इसके दो टाइप्स मैंने आपको बताए थे, कॉन्जेनाइटल और एक्वायर्ड। कॉन्जेनाइटल दो तरीके के, सॉरी कॉन्जेनाइटल के बाद जब एक्वायर्ड की बात करते हैं तो ये दो तरीके के होते हैं, एक प्राइमरी एक्वायर्ड और दूसरा सेकेंडरी एक्वायर्ड कोलेस्टियोटोमा। इनके बीच में क्या डिफरेंसेस हैं उसको समझना जरूरी है। याद रखिएगा, कोलेस्टियोटोमा के डेवलप होने का commonest site postero superior part of middle ear cavity होती है। तो याद रखिएगा, पीछे की ओर सुपीरियर पार्ट्स में ये आमतौर पर डेवलप होता है। और यहां पर कोलेस्टियोटोमा कैसा है, उसके एसोसिएशन किसके साथ देखे गए हैं, उसको भी हमें रिकॉल करना है। कोलेस्टियोटोमा अनसेफ टाइप के साथ खास तौर पर देखा गया है। इस बात को आप इस इमेज में भी देख सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हैं ये पोस्टरो सुपीरियर पार्ट्स में है और ये मैस्टॉइड एंट्रम के पार्ट से या फिर पीछे के हिस्से से ये एसोसिएटेड होता है। इसीलिए cholesteatoma unsafe type of CSOM के साथ एसोसिएटेड होता है। ये कभी भी CSOM जो सेफ टाइप के होते उसके साथ इसका एसोसिएशन नहीं होता है। जब हम एग्जामिनेशन करते हैं अंडर माइक्रोस्कोप या फिर HRCT यानी हाई रेजोल्यूशन सीटी स्कैन करते हैं या MRI करते हैं, तभी हम इसके बारे में पता लगा पाते हैं। कोलेस्टियोटोमा में भी हियरिंग लॉस होगा और ईयर डिस्चार्ज की प्रेजेंटेशन होगी। तो जाहिर सी बात है ये CSOM के साथ एसोसिएटेड कंडीशन है, तो CSOM के जैसी ही प्रेजेंटेशन यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। अब हम बात करते हैं ट्रीटमेंट के पार्ट पर, CSOM का क्या ट्रीटमेंट हो सकता है। तो याद रखिएगा, सेफ टाइप ऑफ CSOM में हम मैरिंगोप्लास्टी करते हैं, जिसका दूसरा नाम टिम्पैनोप्लास्टी भी होता है। मैरिंगोप्लास्टी में हम ग्राफ्ट को, जहां परफोरेशन है वहां पर ग्राफ्ट को, ग्राफ्ट की पैचिंग कर देते हैं। तो यहां पर आप देखेंगे परफोरेशन है तो वहां पर ग्राफ्ट का पैच लगा दिया गया है। इसके लिए ग्राफ्ट, सॉरी ग्राफ्ट नहीं ग्राफ्ट है, तो ग्राफ्ट हम कहां से लेते हैं? टेम्पोरेलिस फेशिया से हम ग्राफ्ट को लेकर के यहां पर उसके पैच लगाते हैं। टेम्पोरेलिस फेशिया ही क्यों, इसके बारे में भी आपका क्वेश्चन काफी सटीक है कि टेम्पोरेलिस फेशिया का ही ग्राफ्ट हमने क्यों चूज किया। हम उसके आंसर पर भी बात करेंगे। याद रखिएगा, मैरिंगोप्लास्टी ज्यादा बेहतर टर्म है, टिम्पैनोप्लास्टी से बेहतर टर्म मैरिंगोप्लास्टी है। यहाँ पर हमने ग्राफ्ट प्लेस किया है, टेम्पोरलिस फेशिया से ग्राफ्ट लिया। मैंने पूछा भी इसका क्वेश्चन, तो याद रखिएगा सेंट्रल परफोरेशन में इसे जब हम अप्लाई करते हैं तो हम आ, जो भी ग्राफ्ट चूज करते हैं वो टेम्पोरलिस फेशिया से क्यों चूज करते हैं, ये क्वेश्चन इसलिए बनता है क्योंकि टेम्पोरलिस फेशिया की जो ग्राफ्ट होती है उसका बीएमआर बहुत कम होता है। इस वजह से न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई कम समय पर, कम समय तक, मीन्स न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई अगर बहुत कम भी मिलेगी तो भी वो सर्वाइव कर जाएगा, इसलिए हम टेम्पोरलिस फेशिया से ग्राफ्ट चूज करते हैं। याद रखिएगा अनसेफ टाइप में कभी भी मैरिंगोप्लास्टी नहीं की जाती है। यहां पर इससे कोई फायदा नहीं होगा, यहां पर मैस्टॉइड का पार्ट इन्वॉल्व है, इसलिए हम यहां अनसेफ टाइप में मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टॉइडेक्टोमी करते हैं। तो याद रखिएगा अनसेफ टाइप में कभी भी मैरिंगोप्लास्टी नहीं की जाती है। मैरिंगोप्लास्टी कहां की जाती है? सेफ टाइप में, सेंट्रल परफोरेशन में। ग्राफ्ट हम कहां से चूज करते हैं, क्यों चूज करते हैं, उसका कारण भी मैंने आपको समझाया। तो आपको याद रखना है मैरिंगोप्लास्टी का जो ग्राफ्ट लिया गया था टेम्पोरलिस फेशिया से, वो इसलिए लिया गया था क्योंकि इसका बीएमआर कम होता है, इसलिए बेस्ट ग्राफ्ट माना गया है। न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई कम होगी तो भी ये सर्वाइव कर जाएगा। इसका सर्वाइवल लॉन्गर टाइम तक होता है, इसलिए हम इसे चूज करते हैं। अनसेफ टाइप में नहीं अप्लाई करते हैं। अनसेफ टाइप में मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टॉइडेक्टोमी की जाती है। उसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि इसमें हम करते क्या हैं। इसमें हम canal wall up procedure, canal wall down procedure का नाम सुनते आते हैं। तो ये नाम हमें अभी बहुत ज़्यादा डिटेल में जाने की ज़रूरत नहीं है। Canal wall up, canal wall down procedure, बस इतना याद रखना है कि मॉडिफाइड रेडिकल मैस्टेक्टोमी, मैस्टॉइडेक्टोमी ये अनसेफ टाइप ऑफ CSOM में की जाती है।